को नौ दिनों में लगाएं इन चीजों का भोग, माँ हो जाएगी प्रसन्न। नौ अप्रैल से चैत्र नवरात्रि का त्योहार शुरू हो रहा है। इन नौ दिनों में माता के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना बहुत ही विधि विधान से की जाएगी। बता दें कि जिस तरह से इन नौ दिनों में माता के पूजा पाठ का विधान है, उसी तरह से इन नौ दिनों में माता को भोग लगाने का भी महत्व है। ऐसा माना जाता है कि इस दौरान अगर देवी को उनका पसंदीदा भोग लगाते हैं तो माँ प्रसन्न होती हैं और भक्तों की मनोकामना शीघ्र पूरी होती है। ये भी माना जाता है कि अगर देवियों के दिन और रुचि के अनुसार उनको भोग लगाया जाए तो इससे देवी माँ से वह जल्दी प्रसन्न होती हैं और भक्त को दोगुने फल की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही भक्तों के सभी कष्ट भी दूर हो जाते हैं। आइए जानते हैं माता को इन नौ दिनों में क्या क्या भोग लगाना चाहिए। चैत्र नवरात्रि के नौ दिनों में नौ तरह के भोग लगाने से माता होगी प्रसन्न। पहले दिन माँ शैलपुत्री को गाय के घी से बनी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी को पंचामृत का भोग लगाना चाहिए। तीसरे दिन माँ चंद्रघंटा माँ को दूध से बनी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। चौथे दिन माँ कुष्मांडा को मालपुआ का भोग लगाना चाहिए। पांचवें दिन माँ स्कंदमाता को चीनी, केला का भोग लगाना चाहिए। छठे दिन माँ कात्यायनी को मीठे पान का भोग लगाना चाहिए। सातवें दिन माँ कालरात्रि को गुड़ से बनी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। आठवें दिन माँ महागौरी को नारियल का भोग लगाना चाहिए। नौवें दिन माँ सिद्धिदात्री को खीर, पूरी, हलवा का भोग लगाना चाहिए। जय माँ दुर्गा, सबकी मनोकामनाएं पूर्ण करे।